Hi everyone, welcome to my another new video. आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। मेरा नाम है Yagnesh Patel और मैं एक अनोखी नई सीरीज़ लेके आया हूँ all about RSI, relative strength index. दोस्तों, काफ़ी लोग आरएसआई ऑलरेडी यूज़ कर रहे होंगे और काफ़ी लोगों को ये मालूम है कि मैं आरएसआई को यूज़ पिछले काफ़ी सालों से कर रहा हूँ। और अगर आप मेरे लाइव क्यू एंड ए सेशंस में या फिर अगर आपने मेरे कोई भी वेबिनार्स भी अटेंड किए होंगे तो आपने देखा होगा हमेशा मेरे चार्ट्स के नीचे जो मेरे चार्ट्स ओपन होते हैं उसमें आरएसआई प्लॉट रहता ही रहता है। तो दोस्तों, काफ़ी टाइम से डिमांड थी कि आप आरएसआई को कैसे ट्रेड कर रहे हो वो सिखाइए थोड़ा बहुत। हम इसको हमारा जो प्रीमियम कोर्स है एडवांस technical analysis उसमें हम सिखाते थे। बेसिक कोर्स में मैंने इसका बेसिक ग्लिम्प्स दिया हुआ है। हम आज और बात करने वाले हैं वही चीज़ें आरएसआई के बारे में, जैसे कि अनकॉमन यूजेज हम उसको बोलते हैं आरएसआई को। हाँ दोस्तों, काफ़ी लोगों को ट्रेडिशनल यूजेज मालूम होगा, बट अनकॉमन यूजेज हम बहुत ही अलग यूनिक वे में यूज़ करते हैं। वही मैं आपको इस वीडियो में भी दिखाने वाला हूँ, स्टार्टिंग फ्रॉम बेसिक्स। सीरीज़ में हम और भी वीडियो रिलीज़ करेंगे, every week one video release करने वाले हैं, तो आपको और डिटेल में सीखने को मिलेगा आरएसआई के बारे में। काफ़ी लोग ट्रेडिंग करते हैं अलग अलग इंडिकेटर को यूज़ करके, और काफ़ी बार क्या होता है कि अलग अलग इंडिकेटर यूज़ करके कंफ्यूजन होता है कि इसको ट्रेड को अवॉइड करे, बाय करे, सेल करे, समझ में ही नहीं आता है। तो सिंपल आरएसआई को हम अपने प्राइस स्ट्रक्चर जो होता है उसके साथ कंपेयर करके बहुत ही पावरफुल डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग में। सो ये वीडियो आपको एंड तक इसलिए देखना चाहिए कि आपको अगर बेसिक्स पता है तो आप उसके साथ आरएसआई को कंबाइन करके अपने ट्रेडिंग को एक नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकते हो। सो यही मेरा एक इंटेंशन है कि आप सीखिए और ट्रेड करके मार्केट से पैसा भी कमाइए। सो ज़्यादा समय आपका ना लेते हुए let's jump to the screen. Hello everyone, welcome to the another new video. जैसे कि हमने आउटर वीडियो में देखा, ये एक बड़ा सीरीज होने वाला है specially on RSI. So basically RSI एक रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है जिसका फुल फॉर्म, और ये एक मोमेंटम इंडिकेटर है। जी हाँ दोस्तों, मोमेंटम दर्शाता है स्टॉक के प्राइस का, प्राइस ऊपर जा रहा है या फिर प्राइस नीचे गिर रहा है, तो वो हमें मोमेंटम दिखाएगा, स्पीड दिखाएगा बेसिकली कि कितनी पेस से, कितनी स्पीड से मार्केट ऊपर जा रहा है, प्राइस ऊपर जा रहा है या फिर प्राइस नीचे गिर रहा है। और काफ़ी बार हम देखते हैं कि प्राइस कहीं भी मूव नहीं कर रहा और एक जिगजैग वे में ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके एक रेंज बना के बैठा होता है। तो हमें ये मोमेंटम से पता हम लगा सकते हैं, आरएसआई से वो हम एस्टिमेट कर सकते हैं, और बहुत ही यूनिक वे में हम आरएसआई को देखने वाले हैं।
पिछले काफ़ी टाइम से जैसे कि मैंने बताया मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और एक डिफरेंट फॉर्मेट में इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आरएसआई में जो उसका एक पुराना कॉन्सेप्ट जिसको हम बोलते हैं ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट, ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट क्या है वो देख लेते हैं। सो बेसिकली आरएसआई क्या होता है कि अगर जैसे कि ये प्राइस चार्ट है तो वो नीचे यहाँ पे ऐसा लगा होगा, ज़ीरो टू हंड्रेड के बीच में बैंडेड ऑसिलेटर है। ये बैंडेड ज़ीरो के नीचे नहीं जाएगा, हंड्रेड के ऊपर नहीं जाएगा, उसका फॉर्मूला ही वैसा है। तो इस तरीके से नीचे लगा रहता है। ये प्राइस का चार्ट है और नीचे यहाँ पे ये आरएसआई हो गया आपका, जिसमें ज़ीरो टू हंड्रेड के बीच में मूव करेगा। दो और लाइन बने रहता है यहाँ पे, सेवेंटी और थर्टी, जो कि हमारा ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट जो हम बोल रहे हैं, सेवेंटी और thirty. So R S I in between यहाँ पे कहीं पे मूव करता रहता है। आप जैसे जैसे प्राइस मूव करेगा वैसे प्राइस से ही, प्राइस का जो क्लोज होता है उससे ही डिनोट होता है। डिफ़ॉल्ट सेटिंग इसका फोर्टीन पीरियड का है। अगर डेली चार्ट लगा होगा तो लास्ट फोर्टीन डेज का क्लोजिंग को काउंट करके ये आरएसआई बनता है। तो इस तरीके से ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट में अगर हम देखते हैं तो थर्टी जो होता है लेवल उसको बोलते हैं ओवर सोल्ड जोन, मतलब कि मार्केट में काफ़ी बिकवाली हो चुकी है और प्राइस यहाँ से बाउंस करेगा, एक एक्सपेक्टेशन होती है, हम वो एस्टिमेट लगाते हैं आरएसआई थर्टी अगर के नीचे है तो। और सेवेंटी जो है वो हो गया आपका ओवरबॉट जोन, मतलब कि मार्केट में काफ़ी बाइंग हो चुका है। सो एक्सपेक्टेशन है कि सेवेंटी के पास से आरएसआई नीचे घूमेगा, सेलिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो ये ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है जिसको हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाले हैं, ठीक है। So traditional concept seventy thirty we are not going to use any more. तो हम कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ और उसके कुछ एग्जाम्पल चार्ट पे भी आपको दिखाता हूँ। सो हम उसका देखेंगे अनकॉमन यूजेज, आरएसआई का अनकॉमन यूजेज हम देखने वाले हैं। इंस्टेड ऑफ सेवेंटी थर्टी हम क्या करेंगे, लेवल्स को चेंज करेंगे फोर्टी और सिक्सटी के ऊपर। वही रहेगा, ज़ीरो के नीचे नहीं जाएगा, हंड्रेड के ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि उसका फॉर्मूला ही वैसे है। और हम डिफाइन करेंगे अगर अबव सिक्सटी है, आरएसआई अबव सिक्सटी है, वो हो गया आपका बुलिश जोन। अगर वो बिलो फोर्टी आरएसआई है वो हो गया आपका बेरिश जोन। और फोर्टी और सिक्सटी के बीच में है वो हो गया आपका sideways. Basically no no trading zone, forty sixty के बीच में है तो हम कोई ट्रेड नहीं करेंगे। अगर आप ऑप्शन ट्रेड करते हो you can plan, but basically अभी हम स्टार्टिंग में सिंपल रखेंगे। अगर स्टॉक्स ट्रेड कर रहे हैं, फ्यूचर्स ट्रेड कर रहे हैं, तो फिर अभी हम फोर्टी सिक्सटी को ज़्यादा फोकस करेंगे। सो आरएसआई क्रॉस सिक्सटी करेगा और तो हम उसको बुलिश जोन बोलेंगे इसको, ये बुल्स टेरिटरी बोलते हैं इसको।
और यहाँ पे जैसे ही मार्केट 60 RSI 60 क्रॉस करता है, हम प्राइस में काफ़ी फास्ट मोमेंटम देखने को मिलता है because it's a bulls territory. Same way में अगर RSI 40 के नीचे आ रहा है सो वहाँ पे वो नीचे फास्ट गिरेगा, बेरिश वे में एक प्राइस काफ़ी तेज़ी से नीचे गिरने को देखने को मिलेगा। और वही अगर सेम 40 60 के बीच में रह गया सो आप प्राइस में भी साइडवेज मोमेंटम देखने को मिलेंगे। तो अभी जो हमने देखा आपने एक बार समझ लिया होगा। हम इसको चार्ट्स पे फोकस करते हैं और देखते हैं कि चार्ट्स के ऊपर हमें क्या देखने को मिलता है। सो, एक सिंपल डेली चार्ट से स्टार्ट करते हैं। अभी आप भी डेली चार्ट से स्टार्ट करिए, इंट्राडे के चार्ट्स पे अभी मत जाइए। तो मैं एक सिंपल एग्जांपल लेता हूँ। जैसे कि आप आपको RSI सेट करना है, आप इंडिकेटर्स में जाइए और यहाँ पे आप RSI लिख दीजिए, यहाँ पे क्लिक करिए और आपका RSI प्लॉट हो जाएगा। नीचे यहाँ पे इस तरीके से सेटिंग्स में जाइए और यहाँ पे आप देखिए फोर्टीन जो पीरियड है क्लोजिंग के पास वो रहने दीजिए सेम, और यहाँ पे 70 होगा वो 30 60 कर दीजिए और यहाँ पे 30 होगा उसको 40 कर दीजिए। That's it. Colour combination you can change करना है तो। और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से RSI दिखेगा। तो अभी हम देख रहे थे कि बिलो 40 हमने अभी देखा कि it's a bearish territory, 40 के नीचे बेरिश बेयर जोन बोलेंगे। तो ये है टाटा स्टील का एक डेली चार्ट हम देख रहे हैं यहाँ पे, और हमें देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे एक बार फॉल्स ब्रेकआउट हुआ था बिलो 40, बट बाद में यहाँ पे एक बड़ा 40 के नीचे देखने को मिला with this bearish candle. Support भी ब्रेक हुआ है बहुत ही अच्छा खासा, और आप देख रहे हो वहाँ से स्टॉक का प्राइस क्रैश हुआ है काफ़ी तेज़ी से नीचे। ये डेली चार्ट पे है। वापस देखिए आप RSI 40 यहाँ पे क्रॉस किया और आप देख पा रहे हो ये कंसोलिडेशन था, वो ब्रेक किया गैप के साथ और एक नीचे के साइड रैली किया। सो 1040 से लेकर ऑलमोस्ट 850 बहुत ही बड़ा रैली हुआ है ये। So this is the power of RSI momentum. आपको एक बार पता लग गया कि RSI 40 क्रॉस कर रहा है मतलब कि बेयर टेरिटरी है। आप सिंपल देखोगे कि सपोर्ट है या ब्रेक हो रहा है या फिर कोई मूविंग एवरेज का रेजिस्टेंस सपोर्ट ब्रेक हो रहा है, एनीथिंग आपका जो एनालिसिस आप इसके साथ मर्ज करिए और you can create powerful trades out of that. So 40 का अभी हमने देखा। हम यही स्टॉक को देखते हैं कि अगर ये बुलिश होगा तो कैसे मोमेंटम करेगा। तो यहाँ पे आप देखिए प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है। सो यहाँ पे 40 60 के नीचे था, जैसे यहाँ पे प्राइस यहाँ से 60 क्रॉस किया, मार्केट में ये रेंज क्रॉस किया और आप देख पा रहे हो बहुत ही बड़ा रैली हुआ अपसाइड। सो यहाँ पे देखिए 400 से लेकर ऑलमोस्ट 600 650 तक के लेवल देखने को मिल रहे हैं हमें। Yes, so that's the power. यहाँ पे देखिए जैसे 60 के नीचे आया और 40 के पास ऊपर है तो कंटिन्यूसली बीच में है और आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक रेंज बना के बैठा हुआ है। ये स्टॉक का प्राइस रेंज के अंदर है, कोई बड़ा तेजी नहीं कर रहा है, बड़ा कोई मंदी भी नहीं करने को देखने को मिल रही है। So this is the power of RSI, आप देख पा रहे हो।
इसी को आप थोड़ा सा स्मॉलर टाइम फ्रेम में भी देख सकते हो। अगर आप इंट्राडे सोच रहे हो तो 15 मिनट में भी आप लगा सकते हो। मैं यहाँ पे मूविंग एवरेज को थोड़ा निकाल दे रहा हूँ और लेट्स से सिंपल देखते हैं हम कि यहाँ पे ये बेरिश ट्रेंड चल रहा है। आ, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे देखिए आप, see this is fifteen minute chart में ये देखिए आप आर एस आई सिक्सटी के नीचे काफ़ी टाइम से यहाँ पे क्रॉस किया, बड़ा बुलिश कैंडल हुआ, थोड़ा कंसोलिडेशन और आपको बड़ा रैली देखने को मिला। ये पंद्रह मिनट का इंट्राडे चार्ट है, ठीक है। सो यहाँ पे डे क्लोज हो गया, यहाँ पे ओपनिंग है, यहाँ पे क्लोज, तो ये बड़ा तेजी हुआ अबो सिक्सटी फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में। So this is the power of RSI. अगर आप अनकॉमन यूजेज यूज़ करोगे तो बहुत ही आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं इससे। एक और एग्जांपल मैं आपको दिखाऊंगा and let's take it on to the somewhere higher time frame. So higher time frame में हम देखते हैं कि यहाँ पे आप देखिए जब भी जब भी आर एस आई सिक्सटी क्रॉस कर रहा है बहुत ही बेहतरीन रैली देखने को मिल रही है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ये देखिए आप सिक्सटी और यहाँ पे देखिए बड़ा रैली हुआ। आर एस आई सिक्सटी के नीचे आया, हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है because it's not a bull, bullish zone. उसके बाद देखिए यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो सिक्सटी क्रॉस किया, फिर से रैली किया। इन बिटवीन कुछ फ्लिप्स ऐसे भी देखने को मिलेंगे, आर एस आई में भी एम पैटर्न और डब्ल्यू पैटर्न देखने को मिल सकता है, यहाँ पे है तो उस पर भी आप फोकस कर सकते हो। अगर आप प्राइस पैटर्न जानते हो तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और यहाँ पे आप देखिए क्रॉस किया सिक्सटी और ये बड़ा रैली किया यहाँ पे, सो थाउजेंड से लेके ऑलमोस्ट फिफ्टीन हंड्रेड का यहाँ पे मूव किया है। So this is again very very powerful. यहाँ पे सिक्सटी क्रॉस किया आप देख पा रहे हो और यहाँ पे रेंज एक बना हुआ हुआ था और एक बड़ा रैली देखने को मिल रहा है। So that's the power of RSI, momentum indicator, RSI uncommon usage, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख पा रहे हो जैसे ही मार्केट में यहाँ पे सिक्सटी क्रॉस कर रहा है, एक बहुत ही बड़ा रैली देखने को मिल रहा है यहाँ पे हमें। So this is the way. और एक चीज़ यहाँ पे देखिए आप वीकली चार्ट पे अगर आप इसको थोड़ा सा मैं जूम इन करता हूँ तो आप देख पा रहे हो पिछले काफ़ी सालों से आरएसआई इसका वीकली में 40 के नीचे ज़्यादातर टिका नहीं है। यहाँ पे देखिए 17 16 एंड में हुआ था, उसके बाद देखिए मार्केट रिवर्स हो गया यहाँ से। यहाँ पे देखिए 40 ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे भी ब्रेक नहीं किया, यहाँ ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट ब्रेक किया बट तुरंत रिवर्स हो गया। आप देख पा रहे हो यहाँ पे बड़े बड़े शेडो वाले कैंडल बिक रहे, यहाँ पे हुआ था वहाँ से भी रिवर्स हो गया और अगेन अभी वापस यहाँ से रिवर्स हो रहा है। सो लॉन्गर टाइम फ्रेम का चार्ट है ये, वीकली चार्ट में आरएसआई 40 के नीचे नहीं है, मतलब के बेरिश नहीं है एटलीस्ट। सो अगर आप लॉन्गर टाइम फ्रेम इन्वेस्टमेंट का सोच रहे हो तो भी आरएसआई को एक रेफरेंस, एक रेफरेंस वाइज आप उसको देख सकते हो। So this is the power of RSI. I hopefully आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आया हो। बेसिकली मैं चार्ट पे अगर इसको कंक्लूड कर दूँ एक बार, तो जैसे ही आर एस आई सिक्सटी के अबव है, यहाँ पे सिक्सटी के अबव है which is a bullish sign, ठीक है, सिक्सटी के अबव रहेगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, वो हमारा बुलिश जोन रहेगा मेनली, ठीक है। हम अगर सिक्सटी के अबव तो शॉर्ट सेलिंग नहीं सोचेंगे, बिलो फोर्टी आर एस आई जाएगा तो हम बेरिश जोन है वो मेरा, तो हम वहाँ पे बाइंग का नहीं सोचेंगे और शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे। और फोर्टी सिक्सटी के बीच में अगर कोई ट्रेड कर रहा है so it's a sideways market, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा काफ़ी जगह पे साइडवेज मार्केट भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए ये रेंज और आर एस आई फोर्टी सिक्सटी के बीच में इन बिटवीन फ्लिप दिया है, बट बेसिकली रेंज में है price. So price is ultimately very important, but R S I को आप उसके साथ कंबाइन कर सकते हो। So this is a conclusion, और उस हिसाब से आप प्रेफरेंस वाइज ट्रेड अपने सोच सकते हो और सेट कर सकते हो और कर सकते हो, प्लान कर सकते हो। सो, ये वीडियो में इतना ही, पहला वीडियो है सीरीज़ का आरएसआई की। नेक्स्ट वीडियो में हम और कुछ बात करेंगे डिटेल में। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और आपने क्या सीखा है वो। Thank you so much.